नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपून जानकारी को लेकर के जिहां मूँ के छालों का घरेलू उपचार हम आपको आज बता रहे हैं मूँ के छाले काफी आम और असहज होते हैं यह दर्दनाक होते हैं साथ ही इनके खुले घाओं का रंग सफेद रहता है इनके आसपास सूजन रहती है जिस वज़ा से कुछ भी खापाना मुश्किल हो जाता है छाले गालों के अंदर होंट जीव के नीचे और मूँ के तलवों के नीचे दिखाई देते हैं मूँ के छाले कई कारणों से होते हैं जैसे मसालेदार खाना, कब्ज, वन्शानुगत कारक, हर्मोनल परिवर्तन, अतिरिक्त अमलता, आकस्मिक गाल के काटने, तनाव और विटामिन B, विटामिन C, लुहा तथा अन्य पोशक तत्वों की कमी से आपको मूँ के छाले हो सक आती है, खुद बखुद, बड़े और हर पेटी फोर्म छाले हालांकी ठीक से होने में काफी समय लेते हैं, मुख्य छाले आम तोर पर गहरे होते हैं, और डाइमीटर में तेन मिलीमीटर से अधिक होते हैं, हर पेटी फोर्म छाले बड़ी संख्या में छोटे छालों के आज हम आपको मुंग के छालों को ठीक करने के लिए कुछ घरेलू उपाय बताएंगे जिनके इस्तेमाल से आप बिना किसी परिशानी के इन्हें ठीक कर सकते हैं सबसे पहले तो मुंग के छालों को कम करने के लिए मुलेठी की जड़ों का आप प्रियोग करें मुंके च्छालों को मुलेठी की जड़ों से ठीक किया जा सकता है क्योंकि यह जड़ी बूटी आपके च्छालों के दर्द और सूजन को कम करती है इसके अलावा मुलेठी की जड़ें शलेश्मा जिल्ली पर एक सुरक्षात्मक परत बनाती हैं जिससे जलन कम होती है साथ ही घावों को खुलने से भी रोकती है इसमें सुजन रोधी और रोगान रोधी के गुण पाय जाते हैं मुलेठी की जड़ों का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे यह हम आपको अब बताते हैं एक चमच पीसी हुई मुलेठी की जड़ को दो कप पानी में दो से तीन घंटे तक डालके रखें इस मिश्रन को मुह में लें और उसे कुछ सेकेंड्स के लिए ऐसे ही रखें आप चाहें तो उस पानी को धीरे धीरे अपने मुह में कुला करने की प्रक्रिया की तरह चला भी सकते हैं कुछ सेकेंड्स के बाद उस पानी को थूख दें और फिर से यहीं प्रक्रिया तब तक दोहराएं जब तक आपका मिश्रन खत्म नहीं हो जाता है इसके अलावा दूसरा उपाय है मुह के चालों के लिए नारियल का दूध जिहां नारियल का दूध मुह के चालों के दर्द को कम करने में बेहत भायदे मंद है नारियल के दूध का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे यह आई अब हम जानते हैं एक चम्मच नारियल के दूध में थोड़ा शहद मिलाएं इस मिश्रण से अपने प्रभावित शेत्रों पर हलके हलके मसाज करें इस प्रक्रिया को पूरे दिन में तीन से चार बार दोहराएं इसके अलावा आप सिर्फ नारियल के दूध का भी मुह के छालों के लिए इस्त सेप्टिक और निसंस क्रामक के गुण पाया जाते हैं इसलिए आप सामगरी को अलग से या मिलाकर मुह के छालों के इलाज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं आईए जानते हैं समुद्री नमक का कैसे आप इस्तेमाल करेंगे एक गलास गर्म पानी में दो चम्मच समुद्री नमक और तीन हाईड्रोजन पाराकसाइड मिला लें इस मिश्रण को अच्छे से मिलाने के बाद मिश्रण को कुल्ला करने के लिए इस्तेमाल करें मिश्रण को पूरे दिन एक या दो बार जरूर दोहराएं कोशिश करें कि ये मिशड़र्ण कुल्ला करते समय अंधर न जाए इसके अलावा अगला उपाए है मुँग के च्छालों की दवा के रूप में आप धनिये का प्रयोक कर सकते जिहां धनीय का बीज धनीय के बीज का मिश्रण एक अईरवेदिक उपाय है जो मुझ के छालों को काफी रहत देता है साथ ही सूजन को भी कम करता है धनीय का बीज का इस्तिमाल हप कैसे करेंगे यह जानते हैं अब एक कप गरम पानी में एक चमच धनीय के बीज को डाल इस मिश्रण को पूरे दिन में तीन से चार बार जरूर दोहरा है मूह के छालों का घरेलू उपाय है बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा यानि कि जिसे हम सोडियम बाई कारवोनेट के रूप में भी जानते हैं मुझे च्छालों का इलाज करने में बेकिंग सोडा बहुत फायदे मन्द घरी लूपाए है यह विशेष रूप से अमलिय खाद्य पदार्थों या पेयपदार्थों के कारण होने वाले च्छालों के लिए बेकिंग सोडा बहुत उपयोगी है यह एसीड को बेसर करने में मदद करता है इसके इस्तेमाल से आपकी सूजन, रोगान और बैक्टीरिया को दूर करने में मदद मिलेगी ध्यान रखें कि बेकिंग सोडा से आपको जलन हो सकती है अब जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे एक चमच बेकिंग सोडा को थोड़े से पानी में डालें और एक पतला पेश्ट तयार कर लें इस पतले पेश्ट को अपने च्छालों पर लगाएं इस प्रक्रिया को पूरे दिन में कई बार दोहराने की कुशिश करें इसके अलावा आप सिर्फ बेकिंग सोडा को भी सीधा अपने मूग के च्छालों में लगा सकते हैं मूग के च्छालों का इलाज है शहद जी हाँ शहद मूग के च्छालों के दर्द को कम करता है शहद नमी बनाने में मदद करता है साथ ही उपचार प्रक्रिया को भी एक गती प्रदान करता है इसमें एंटियोक्सिडेंट और एंटिबायाटिक गुन भी पाया जाते हैं तो इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे आये जानते हैं शहद में एक रुई डुबोई है और इसे अपने प्रभावित शेत्रों पर लगाईए आप शहद के जगह पर ग्लीसरीन या विटामिन E के ओयल का भी उपयोग कर सकते हैं मुग के गाउं के लिए यह एक वीकिरन चिकित्सा है और इसके लिए मनुका शहद का उपयोग करें अगला उपय है एलोवेरा मुग के छालों के लिए बेहदलाफ दायक होता है एलोवेरा जेल या उसके जूस को अपने प्रभावित शेत्रों पर लगाएं इसके इस्तेमाल से आपके छालों में होने वाला दर्द कम होगा साथी यह प्राकृतिक एंटिसेप्टिक के छद लाब दायक है जैसे मुग के छाले घाव मसूडे की सुजन और लाइकिन प्लेनूस इत्यादी मुग के छालों को दूर करने के लिए अजमूद का भी आपिस्तेमाल कर सकते हैं मुग के छालों से छुटकारा पाने के लिए ताजा अजमूद की डंठल को चबाएं इस इसके अलावा इसमें फोलिक एसिड और विटामिन B1, B2, B6, विटामिन C और अन्यगून शामिल होते हैं अच्छा परेडाम पाने के लिए अजमूद की डंठल को चबाने के बाद उसके गुदे को लगभग 10 मिनट के लिए अपने प्रभावित शेत्रों पर लगा कर के इलाज के लिए तुलसी बेहत गुणकारी होती है इसके अलावा इसमें जिवान उरोधी, एंटी फंगल और एंटी वाइरल के गुण भी शामिल होते हैं तो आए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे चार या पांच तुलसी के पत्तों को अच्छी तरह से धो लें उन पतों को चबाएं और चबाने के बाद थोड़ा पानी के साथ उन्हे निगल लें इस प्रक्रिया को पूरे दिन में सुबह और शाम को जरूर दोहरा हैं लेकिन इसमें ध्यान रखें कि तुल्सी के पत्तों को कभी भी दांतों से चपा करके नहीं खाना चाहिए क् यहां मुह के छाले को दूर करने के लिए बरफ एक प्रभावी उपआय है जब आप बर्प को प्रभावित शेत्रों पर लगाते हैं तो ये आपके चालों को ठीक करने के लिए बेहत भायदे मंद होता है बर्प को अपने प्रभावित शेत्रों पर लगाने से जुन जुनी और जलन जैसे लक्षनों का अनुभव होता है इन घरेलू उपायों के अला को प्रभावित कर रहे हैं तो उपचार के लिए अपने चिकित्सक से इस बारे में बात करें तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए लेकिन इसके साथ साथ आपको एक बात का ख्याल ऑल्वेज रखना चीए क्योंकि हमारा स्वास्थ जो है वो सबसे ब बिमारी घर कर जाती है आ जाती है तो हमारी लिए दुनिया की सारी चीजें बेकार हो जाती हैं इसलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्थ रखना जरूरी है इसके लिए आप उचित मात्रा में पानी का सेवन जरूर करें और इसके अलावा अपने डाइट को अल्वेज अगर आप अपने खान पान में नियमित रूप से बदलाव करके हर एक चीज को शामिल कर रहे हैं जो की जरूरत होती है जब शरीर में आपको पता चल रहा है कि मैंने लगातार बहुत दिनों से क्योल मीथा मीथा खाना ही खाया है तो सुभाविक सी बात है कि जो आपको चाह जरूरी है सुभाव से शाम तक के खाने में ऐसा प्लान बनाए या डाइट चार्ट बनाए जिसमें की हर एक चीज शामिल हो जिससे आप स्वस्थ रह सकें या आपको स्वस्थ रहने में मदद मिल सकें तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूर्जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों